दोस्तों आपको तो पता है कि अगर आपको कोई भी टेक प्रोडक्ट, स्मार्टफोन, एक्सेसरीज वगैरह सस्ते में चाहिए तो आपको China में मिलते हैं। जी हाँ, इंडिया में जो भी प्राइस होती है कम से कम at least fifteen to twenty percent कम मिलते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोग खरीदते हैं China से, लेकिन बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स भी आते हैं जब वो China से खरीदते हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे सेफली China से बाय कर सकते हो, आपने क्या क्या बाय करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, what you should do and what you should not, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों वो बताने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। दोस्तों आज का जो दिन है बहुत इंटरेस्टिंग दिन है, स्पेशली इस वीडियो के लिए। क्यों? क्योंकि China में चल रहा है इलेवन इलेवेंथ, मतलब इलेवेंथ नवंबर का सेल। ये वन डे सेल होता है और जो रिकॉर्ड्स पिछले दो तीन सालों से हुए हैं क्रिएट, आप सरप्राइज हो जाओगे। जी हां, बिलियंस ऑफ डॉलर्स के सेल होते हैं सिर्फ मिनटों में। जी और ये जो सेल है बेसिकली इंडिया में जैसे फ्लिपकार्ट और अमेजॉन करते हैं वैसे ही अलीबाबा करता है China में। अलीबाबा के अलग अलग वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर ये सेल होता है एंड बहुत जबरदस्त डील्स मिलते हैं। और दोस्तों ये जो सेल होते हैं ये पूरे दुनिया से लोग खरीदते हैं, लेकिन अगर आप इंडिया में हो और आपको खरीदना है तो सबसे पहले एक बात ध्यान दीजिए, अगर आप कोई महंगी चीज खरीद रहे हो तो बहुत ज्यादा सोचिए। अगर आपको कोई भी चीज दो हज़ार ढाई हज़ार के अंदर वाली है तो मैं कहूंगा आपको बहुत अच्छी डील मिलेगी, लेकिन उससे ज्यादा की प्राइस हो, कोई स्मार्टफोन हो, फॉर एग्जाम्पल आप एक आर ओ जी फोन जो तीस पैंतीस हजार का है वो ले रहे हो, इंडिया से आपको समझिए पांच हजार से सस्ता मिल रहा है उधर, लेकिन अगर आपने वो ऑर्डर किया और जब वो इंडिया में पहुंच जाएगा एक्चुअल उसकी कॉस्ट जो है कुछ पचास हजार तक पहुंच जाएगी। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी चीज जो इंपोर्ट ड्यूटी होती है, कितना चार्ज करेगी गवर्नमेंट ये आपको पता नहीं चलेगा। जनरली अगर आप कंपनी हो तो कुछ बारह परसेंट जी एस टी रेट आपको लगाएगा, अगर आप इंडिविजुअल हो अट्ठाईस परसेंट लगाएगा। लेकिन इतना ही नहीं दोस्तों, ये तो हो गए फिक्स रेट्स, अगर आप वो पकड़ के चलोगे तो शायद अच्छे भी अच्छी डील भी मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। कभी कभी तो फिफ्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट तक आपको इंपोर्ट ड्यूटी बैठती है। जी हाँ, ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, तो इतना याद रखिए। तो बॉटम लाइन is, आप अगर ढाई दो ढाई हज़ार की चीज़ें ले रहे हो तो आपको जनरली इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगेगी एंड that is advisable. वो चीज़ें खरीदिए जो कम पैसे में मिलती हैं। वैसे तो बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं तीन वेबसाइट के पास आपने देखना चाहिए जहां पे आप खरीद सकते हो, GearBest dot com, Banggood dot com and Aliexpress dot com. अगर आपको टेक के प्रोडक्ट्स खरीदने हैं, स्मार्टफोन्स के एक्सेसरीज खरीदने हैं, ब्लूटूथ स्पीकर्स खरीदने हैं, ऐसी चीज़ें खरीदनी है तो मैं कहूंगा GearBest and Banggood are quite good. लेकिन अगर आपको बहुत सारी दूसरी चीज़ें खरीदनी है, कपड़े खरीदने हैं, शूज़ खरीदने हैं, मेडिकल सप्लाईज खरीदने हैं, कुछ क्रीम्स वगैरह खरीदने हैं, तो फिर आपको Aliexpress पे ज़्यादा अच्छे डील्स मिलेंगे। जी हाँ, Aliexpress basically horizontal e commerce site है जहां पे आपको सब कुछ मिलेगा, साथ में टेक प्रोडक्ट्स भी मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ खरीदने से, कोई भी चीज़ खरीदने से पहले ध्यान रखिए कि वो लीगल होनी चाहिए। जैसे ड्रोन्स वगैरह आप खरीदोगे, अच्छे ड्रोन्स मिल रहे हैं, लेकिन जैसे ही इंडिया में आ जाएंगे इंपोर्ट वाले लोग उसे पकड़ लेंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे, आप तक पहुंचने भी नहीं देंगे। जी हाँ, because they are not legal in India. तो ये ध्यान रखिए कि कौन सी चीज़ें लीगल हैं और नहीं है, इसका पता कर लीजिएगा। अब दोस्तों एक्चुअल खरीदते समय आपको क्या ध्यान देना है। आप जब खरीदोगे, ये जो वेबसाइट्स होते हैं Aliexpress, GearBest, इसमें बहुत सारे मिडिल लोग होते हैं जो बेसिकली बेचते हैं, तो उनकी रेटिंग्स देखिए आप कि भाई कितने लोगों ने उनसे खरीदा है, उनको क्या रेट किया है। अगर फोर स्टार से किसी भी एजेंसी को कम होंगे तो जनरली ट्राई कीजिए कि किसी और के पास से खरीदिए। लेकिन अगर उनके रेटिंग्स वगैरह अच्छे हैं, बहुत सारे लोगों ने खरीदे हैं, अच्छा फीडबैक दिया हुआ है, तो आप आराम से खरीद सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, सेफली आप ऑर्डर कर पाओगे। दूसरी चीज दोस्तों, शिपिंग। जनरली जब आप चाइनीज किसी भी वेबसाइट से ऑर्डर करते हो, GearBest हो, Aliexpress हो, Banggood हो, तो कम से कम आपको पंद्रह से बीस दिन तो लगेंगे। मैंने कम से कम कहा, कभी कभी तो आपको एक डेढ़ दो महीने भी लगते हैं, इतना ध्यान रखिए। और इसीलिए ऑर्डर करते समय चेक कीजिए किस वेयर हाउस से आप ऑर्डर कर रहे हो। कभी कभी वो China होता है, कभी स्पेन होता है, कभी अलग अलग कंट्रीज से होते हैं, तो वो चेंज करके देखिए कि भाई कितना जल्दी आपको आ जाएगा। प्राइजेस भी वेयर हाउस के हिसाब से कभी कभी चेंज होते हैं, वो भी चेक कीजिए। साथ में जो मेन प्रोडक्ट की प्राइस होती है, इसके साथ में शिपिंग की भी प्राइस होती है, तो वो ऐड कीजिए। कभी कभी फ्री शिपिंग होती है, कभी कभी एडेड होती है, क्योंकि क्या होता है, हम देखते हैं यार बहुत सस्ता है ये प्रोडक्ट, लेकिन जब आप शिपिंग ऐड करते हो उसके अंदर तो वो महंगा हो जाता है। तो इस चीज़ों का ध्यान रखिए। हाँ, लेकिन अगर आप शिपिंग में मतलब पेड शिपिंग लेते हो, फ्री होता है और पेड शिपिंग भी होता है। पेड शिपिंग आप डी एच एल वगैरह से, से लोगे तो आपको एक फ़ायदा ज़रूर मिलता है, इंश्योरेंस वगैरह होता है। इसका मतलब ट्रांजिट में अगर कहीं पे खो गया, कुछ हो गया प्रॉब्लम, तो आपके जो पैसे हैं वो आपको मिल जाएंगे इंश्योरेंस की वजह से, लेकिन उसके लिए आपको पे ज़्यादा ज़रूर करना पड़ेगा। और अगर आपने डिसाइड किया कि भाई फ्री शिपिंग यूज़ करना है तो देखिए कौन सा है शिपिंग, क्योंकि बहुत सारे जो फ्री शिपिंग वाले होते हैं उसमें आप ट्रैक नहीं कर पाते हो कि आपका प्रोडक्ट कहाँ पे है, and tracking is very important, तो इतना ध्यान ज़रूर रखिएगा। एंड फाइनली पेमेंट, पेमेंट के बारे में बता दूं कि C O D cash on delivery available नहीं होता है इधर, याद रखिए। China से कोई आपसे कैश लेने को आपके डोर स्टेप पे नहीं आएगा, तो आपको अपफ्रंट पैसे देने पड़ते हैं। थैंकफुली दोस्तों इंडियन बैंक्स के जो कार्ड्स वगैरह हैं सभी आजकल चलने लग गए हैं। इनफैक्ट इतना ही नहीं, यू पी आई भी चलता है। इसका मतलब यू पी आई का एड्रेस होगा, यू पी आई से आपके बैंक बैंक से पैसा चला जाएगा, which is a good thing, क्योंकि यू पी आई आजकल सभी लोग इस्तेमाल करने लग गए हैं। That's the safest and best way. लेकिन दोस्तों ये ऑनलाइन ऑर्डर करने से भी ज़्यादा एक चीज़ बताऊं आपको, अगर कोई आपका दोस्त रिलेटिव वगैरह जा रहा है China या फिर China में है, उनको उनके साथ मंगवा लीजिए। It will be much better, it will be much cheaper also. जी हाँ, सस्ता भी पड़ेगा। उनका एड्रेस लीजिए, उधर डिलीवर करवाइए और कहिए कि भाई आते समय प्लीज़ लेके आ जाओ, बहुत सस्ता पड़ेगा आपको। और इसीलिए दोस्तों जैसे मैंने बताया आपको वीडियो के स्टार्ट में कि अगर आपको डेढ़ दो हज़ार के मोबाइल के एक्सेसरीज वगैरह लेने हैं, it is ideal, सबसे बढ़िया है। एक ऑर्डर करके देख ही लीजिए। वैसे बहुत सारे लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ जो आप ले सकते हो, डील्स वगैरह इलेवन इलेवन के। लेकिन अगर आप टीवी, बड़ा सा स्मार्टफोन वगैरह ऐसे खरीदने जाओगे तो आपको महंगे पड़ेंगे, इसीलिए दस बार सोचिए, उसके बाद में महंगी चीज लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। वैसे दोस्तों China से खरीदने के बारे में अगर आपका कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक कीप ट्रैकिंग।